Hello everyone, Sharde mathematics में आपका स्वागत है। आज के इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे real analysis का chapter second sequences. First chapter real number system मैंने कंप्लीट करा दिया है, मैं उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप वहां से आकर देख लेना, क्योंकि जब आपके पीछे के सारे कंसेप्ट क्लियर होंगे तभी आपको आगे एकदम अच्छा समझ में आएगा। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर प्रेस करना ना भूलें। तो आइए video को स्टार्ट करते हैं। तो हमारा फर्स्ट जो topic है वो है हमारा sequences. तो sequences क्या होता है? Let S be non empty set, a function whose domain is set of natural numbers and whose range is subset of S is called a sequences in the set S. क्या कह रहा है, हमारे पास एक S नॉन एम्प्टी सेट है, तो ए फंक्शन हुज डोमेन, तो हमारे पास एक ऐसा फंक्शन जिसका डोमेन क्या हो, set of natural number and whose range is subset of S, और उसकी रेंज क्या हो, सबसेट हो एस की, तो जो हमारा फंक्शन है वो क्या कहलाएगा, हमारा sequence कहलाएगा इन the set S में। ठीक है, अगर हमारे फंक्शन का जो डोमेन है वो नेचुरल नंबर हो और जिसकी रेंज जो हमारा सबसेट दे रखा है, जो हमारा सबसेट, जो हमारा सेट दे रखा है एस, उसका सबसेट हो, तब हमारा वो जो फंक्शन है वो क्या कहलाएगा, sequence कहलाएगा। ठीक है, अब हम बात करते हैं रियल sequence की। रियल sequence क्या होता है? तो a sequence whose range is a subset of R is called a real sequence. यानी कि वही है यहाँ पर जिस इसका डोमेन क्या होना चाहिए, नेचुरल नंबर, और इसकी रेंज क्या होनी चाहिए यहाँ पर, subset of R, real number होनी चाहिए। इसकी जो रेंज है वो रियल नंबर की सबसेट होनी चाहिए, तब हम इसे क्या कहेंगे, रियल sequence. तो इस चैप्टर में हम क्या पढ़ेंगे, आ, हम रियल sequence के बारे में ही पढ़ेंगे, sequence के अंदर जो रियल sequence है इसके बारे में पढ़ेंगे। तो आगे है a function f n tends to R which is defined by fn equal Sn for all n belongs to n is a sequence of real number. यानी कि जो फंक्शन है नेचुरल नंबर से कहाँ पर जा रहा है, रियल नंबर की तरफ, मतलब नेचुरल नंबर रियल नंबर से अटैच हो रहे हैं, उसका जो रेंज है वो रियल नंबर है, तब उस फंक्शन को हम क्या कहेंगे, sequence of real number. देखिए अभी मैं आपको एग्जांपल से समझाऊंगी तो आपका एकदम क्लियर हो जाएगा। ठीक है, देखिए पहले ये देख लेते हैं इसको डिनोट किससे करते हैं।
तो if S is a sequence then the image Sn of n belongs to N is usually denoted by Sn. तो हमारा अगर S sequence है और उसकी image Sn n belongs to N usually denote किससे की जाएगी, एस एन से। ठीक है, यहाँ पर जो हमारे रियल नंबर में देखिए, यहाँ पर आप रियल नंबर का जो सेट है, ये जो हमारी रेंज है, यहाँ पर ये किससे डिनोट करी जाएगी, S one, S two, S three, S N तक। ठीक है, और इसका जो हमारा sequence बनेगा उसको हम कैसे लिख सकते हैं, एस एन से। आ, ऐसा ब्रैकेट, ऐसा ब्रैकेट लगाते हैं, किसी किसी बुक में आपको ऐसे भी ब्रैकेट मिल जाएँगे, कहीं कहीं अलग अलग मिलता है, कहीं कहीं आपको एफ एन से भी लिखा हुआ मिलेगा, तो आप कंफ्यूज ना हो, उसका मतलब यही है। ठीक है, यहाँ पर देखिए ये दे रखा है, ये हमारा डोमेन दे रखा है, ये हमारा डोमेन है, ये डोमेन जो है वो हमारा सेट ऑफ नेचुरल नंबर है। ठीक है, तो यहाँ से यहाँ पर एक फंक्शन जा रहा है, ये फंक्शन डिफाइन हो रहा है एक हमारा एफ एन मान लीजिए, आप इसे एस एन मान लीजिए, कुछ भी मान लीजिए। तो एफ एन, तो जब एन की वैल्यू वन है तब हमारा जो आ, इस, ये इस सेट में आ रहा है वो क्या आ रहा है हमारा एस वन। जब टू रखेंगे तो एस टू, थ्री रखेंगे तो एस थ्री और एन रखेंगे तो एस एन। ठीक है, और यहाँ पर जो इमेज एस एन है, ये हमारी इमेज है, इसमें ये जो एस एन है, एन की इमेज, ये क्या कहलाएगी हमारी एंथ टर्म ऑफ sequence, क्योंकि ये इसका फर्स्ट टर्म है, ये सेकंड है, तो ये क्या हो जाएगा हमारा एंथ टर्म ऑफ sequence. इसको एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं जिससे आपका एकदम क्लियर हो जाएगा। यहाँ पर हमारा दे रखा है sequence वन बाई एन दे रखी है, तो इसको हम किस तरीके से लिख सकते हैं, इज the sequence, इसको हम लिख सकते हैं एन की जगह वन पुट करेंगे वन, एन की जगह टू पुट करेंगे वन बाई टू, एन की जगह थ्री पुट करेंगे वन बाई थ्री, ऐसी dot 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 one by N. ठीक है, इसी तरीके से हम आगे N upon N plus one किस तरीके से लिख सकते हैं, इज द sequence, ये किसकी sequence है देखिए, वन वैल्यू पुट करेंगे तो वन बाई टू, टू करेंगे तो टू बाई थ्री, ऐसे ही आगे ये भी चलता जाएगा। ठीक है, बस हमें एन की वे, जो वैल्यू है वो हमें नेचुरल नंबर पुट करते चलना है, पहले वन फिर टू फिर आगे हमारी sequence बनती चलेगी। अब हम बात करते हैं range of a sequence. तो जो sequence की रेंज होती है वो क्या होती है, तो the set of all distinct terms of a sequence is called its range. तो जो हमारा इस sequence के हम जो डिस्टिंक्ट टर्म हैं, अलग अलग जो डिस्टिंक्ट टर्म है, अगर हम उनका एक सेट बनाएं तो उसे हम क्या कहेंगे, रेंज ऑफ अ sequence. क्योंकि sequence में तो हमारी जो वैल्यू है वो दोबारा रिपीट भी हो सकती है, ऐसे one by two, one by two, one by two ऐसे करके लिख भी सकते हैं हम। आएगा जैसे एग्जांपल देखिए, यहाँ पर आप देखिए अच्छे से समझ में आएगा। जैसे sequence है माइनस वन की पावर एन की, तो जब हम वन रखेंगे तो माइनस वन आएगा, टू रखेंगे तो वन आएगा, फिर माइनस वन आएगा, फिर वन आएगा, फिर माइनस वन आएगा, ये ऐसे ही आगे बढ़ता जाएगा। तो इसकी जो हमारी रेंज होगी वो क्या होगी, रेंज की डेफिनेशन है, रेंज कैसे निकालते हैं, the set of all distinct terms of a sequence is called its range. तो इसके जो डिस्टिंक्ट टर्म्स हैं उसका हम सेट बना लें तो उसे क्या बोलेंगे, रेंज ऑफ sequence. तो डिस्टिंक्ट टर्म क्या है यहाँ पर हमारे, माइनस वन और वन, क्योंकि उसके बाद तो हमारा दोबारा रिपीट हो रहा है minus one one minus one one, तो इसीलिए इसमें केवल दो ही डिस्टिंक्ट टर्म है, एक है माइनस वन और एक है वन। तो ये हमारा क्या बन जाएगा, ये जो हमारा सेट है ये हो जाएगा हमारा रेंज ऑफ sequence, ठीक है। और ये क्या है हमारी फाइनाइट है, क्योंकि ये आप देख सकते हैं ये माइनस वन और वन है, तो इसीलिए ये फाइनाइट रेंज है। ओके, अब हम आगे बात करते हैं। देखिए, range of sequence may be finite और infinite without ever being the null set. मैंने अभी बताया आपको यहाँ पर ये वाली जो है फाइनाइट है। तो जो रेंज है sequence की वो हमारी फाइनाइट भी हो सकती है और इनफाइनाइट भी, बट वो नल सेट नहीं होगी, ठीक है। जो sequence का रेंज का जो सेट निकल कर आएगा वो हमारा या तो फाइनाइट होगा या इनफाइनाइट होगा, बट वो हमारा क्या नहीं होगा, हमारा नल सेट नहीं होगा, ठीक है। एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं अच्छे से। एग्जाम्पल है हमारा माइनस वन की पावर एन अपॉन एन, ये एक sequence दे रखी है, तो इसको हम कैसे लिख सकते हैं sequence को, वन वैल्यू पुट करेंगे तो माइनस वन, क्योंकि माइनस वन की पावर वन बाई वन तो माइनस वन, फिर टू वैल्यू पुट करेंगे तो one by two, three value put करेंगे तो माइनस वन बाई थ्री, आगे वन बाई फोर, ये ऐसे ही हमारा आगे चलता जाएगा, ठीक है। अब इसकी रेंज क्या होगी, आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर जितनी भी वैल्यू है वो सब क्या है हमारी अलग अलग है, तो ये पूरा ही जो sequence है वो ही हमारी क्या हो जाएगी रेंज। तो रेंज क्या हो जाएगी इसकी, सेट में इसका क्या होगा minus one, one by two, सभी इसके जितने भी टर्म आएंगे वो हमारी क्या होगी इसकी रेंज, क्योंकि सारे ही टर्म इसके क्या है हमारे डिस्टिंक्ट टर्म है। तो इसको हम क्या बोलेंगे, ये कैसा कैसी है इसकी रेंज, इनफाइनाइट है, क्योंकि आगे ऐसे ही बढ़ते जाएंगे तो ये क्या हो जाएगी हमारी इनफाइनाइट सेट हो जाएगा ये रेंज का। आगे हमारा माइनस वन।
की पावर एन का sequence है। तो अभी ये जस्ट तो मैंने आपको ये वाला एग्जांपल समझाया है, वन रखेंगे तो minus one, one, minus one, one, तो रेंज हो जाएगा इसका। रेंज कितना होगा हमारा, माइनस वन कॉमा वन, ठीक है, क्योंकि डिस्ट्रिक्ट एलिमेंट केवल और केवल टू ही है, माइनस वन और वन। तो ये क्या हो जाएगी, ये हमारी इसकी रेंज फाइनाइट हो जाएगी। ओके, क्लियर हुआ। अब है हमारा एस एन, हमें कोई sequence दे रखा है एस एन, वो है हमारा सेवन कॉमा सेवन कॉमा सेवन। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस sequence में seven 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 ही आ रहा है, तो यहाँ पर केवल एक ही टर्म है, ये क्या है हमारा सेवन। तो इसको हम सिंगलटन सेट भी बोलते हैं और ऐसी रेंज को हम कांस्टेंट रेंज भी बोलते हैं, क्योंकि यहाँ पर एक कांस्टेंट वैल्यू आ रही है, कांस्टेंट sequence बोला जाता है इसे, कांस्टेंट sequence, क्योंकि यहाँ पर केवल एक ही कांस्टेंट है हमारा सेवन, इसीलिए इस sequence को क्या बोल देंगे, कांस्टेंट sequence. एक और हमारा एस एन दे रखी है, sequence दे रखी है minus three minus two minus one zero one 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 one. तो इसकी जब हम रेंज निकालेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ माइनस थ्री है, यहाँ minus two minus one zero one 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 repeat हो रहा है, तो केवल एक और वन लिख लेंगे। तो ये वाला जो हमारा सेट है ये क्या होगा हमारा फाइनाइट, क्योंकि इसके आगे तो आ, सारा वन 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 ही आएगा, तो डिस्टिंक्ट टर्म तो केवल इतने ही होंगे, तो इसीलिए ये जो हमारी sequence बन के आएगी वो क्या आ जाएगी हमारी फाइनाइट। ठीक है, अब हम बात करते हैं सब sequence की। अभी हमने बात की थी sequence की, अब हम बात करते हैं सब sequence की। सब sequence क्या होता है? Let S N be any sequence. S N क्या है हमारे पास, कोई sequence है। If N one N two dash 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 N K be a strictly increasing sequence of positive integer. तो ये जो हमारी एन वन एन टू है ये क्या है हमारी स्ट्रिक्टली इंक्रीज हो रही है, मतलब इंक्रीज हो रही है। ठीक है, sequence of positive integer, then the sequence, तब हमारा जो sequence बनेगा S N one S N two dot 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 S N K, इसको हम क्या कहेंगे, इसको हम सब sequence कहेंगे किसका, एस एन का। एग्जाम्पल से समझिए, इससे समझ में नहीं आया हो, वैसे सिंपल है एकदम कि एस एन हमारे पास कोई sequence है, उसमें से अगर हम N one N two N K की sequence, ये जो sequence है हमारी इंक्रीजिंग sequence है, इसका अगर हम एक sequence बनाएं S N one S N two, तो इसको हम क्या कहेंगे, सब sequence कहेंगे। समझिए एग्जाम्पल से एकदम क्लियर हो जाएगा आपका ये।
यहाँ पर है हमारा S n equal one zero one zero one zero. ये हमारी एक sequence दे रखी है जहाँ पर वन और ज़ीरो एलिमेंट हमारे आ, आ रहे हैं, रिपीट कर रहे हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हमने आ, आ, जैसे ये हमारे ये ये क्या है हमारा एस वन है वन, एस टू है ज़ीरो, एस थ्री है वन, एस फोर है ज़ीरो, ठीक है। ये ऐसे ही आगे चलते जा रहे हैं। तो हम क्या करते हैं, हम एन वन, एन वन जो हमारा पहला एन वन है वो हम क्या ले लेते हैं, फर्स्ट नंबर का ले लेते हैं। तो एन वन हम ले लेते हैं वन, ठीक है, ये सो वन ऐसी चलेगी। एन वन हमने वन ले लिया, एन टू, एन टू हमने क्या ले लिया, आ, हमने आ, तीसरे नंबर का ले लिया, थर्ड नंबर का। एन थ्री हमने फिफ्थ नंबर का और एन फोर हमने सेवन नंबर का ले लिया, ठीक है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये एक इंक्रीजिंग ऑर्डर है, मतलब पहले हमने सबसे पहले नंबर का लिया, फिर तीसरे का लिया, फिर पांचवे का लिया। हमने ऐसा नहीं किया कि पहले सातवें का लिया फिर हमने तीसरे नंबर का ले लिया, मतलब इंक्रीजिंग ऑर्डर ही ले रहे हैं, पहले पहले का, फिर तीसरे का, फिर पांचवे का, या कुछ भी ले सकते हैं, फिर छठवें का, बट हमारा क्या होना चाहिए, इंक्रीजिंग ऑर्डर होना चाहिए। तब ये वाली इस, इस ये वाली आपको दिख रही है स्ट्रिक्टली क्या है, इंक्रीजिंग हो रही है। आ, तो इसकी जब एक हम sequence बनाएंगे, आ, जब हम आ, यहाँ पर देखिए इसकी sequence तो one three five seven dot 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 increase हो रही है, ठीक है। और अगर हम इसकी भी आ, जो sequence बनाते हैं ये वाली S N one, S N two, S N K, तो हमारी क्या बनेगी, हमारी S one comma S three comma S five comma S seven dot dot dot. तो एस वन की वैल्यू हमारी कितनी है वन, एस थ्री की वन, एस फाइव की वन वन, ये सो ऑन ऐसे ही हमारी चलती जाएगी। तो ये जो हमारी one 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 ये क्या है हमारी, यहाँ पर हमारी ये है सब sequence है किसका, इस दिए हुए sequence की, ठीक है। ये ज़रूरी नहीं है कि हमने पहला पहले पे लिया है तो तीसरा वाला ही लें, हम ऐसा भी कर सकते हैं पहला पहले पे लिया तो फिर दूसरे का लेंगे, फिर चौथे का लेंगे, बट जो हमारी एन वन एन टू हम ले रहे हैं वो हम इंक्रीजिंग ऑर्डर में ही लेंगे, ठीक है। कभी भी हम डिक्रीजिंग ऑर्डर में नहीं लेंगे, हमेशा इंक्रीजिंग ऑर्डर में लेंगे, तब उसका जो हमारा sequence बनेगा तभी हम उसको क्या कह सकते हैं, सब sequence कह सकते हैं इस दिए हुए sequence का। और एग्जाम्पल समझिए, तभी आपको एग्जाम्पल से एकदम क्लियर होते चलेंगे सारे कंसेप्ट। देखिए यहाँ हमारा दे रखा है The sequence primes, the sequence of primes 2 3 5 7 11 is a subsequence of the sequence of natural number 1 2 3 4 5 dot dot dash। तो ये हमारा कह रहा है कि जो हमारा प्राइम नंबर का sequence है 2 3 5 7 11, ये प्राइम नंबर का sequence है, वो क्या होता है, हमारा सबसीक्वेंस होता है किसका, नेचुरल नंबर का 1 2 3 4 5। तो आप देख सकते हैं ये सबसीक्वेंस ही है, क्यों है, देखिए हमने यहाँ पर पहले इस वाले सेट में से सेकंड नंबर का उठाया 2, फिर हमने क्या किया थर्ड नंबर का उठाया 3, फिर हमने फिफ्थ नंबर का उठाया 5, फिर सेवन नंबर का उठाया 7, फिर इलेवन नंबर का उठाया 11। यानी कि ये जो हम एन वन एन टू ले रहे हैं वो इंक्रीजिंग ऑर्डर में ले रहे हैं, पहले पहले नंबर का, फिर ऐसे मतलब इंक्रीजिंग ऑर्डर में ले रहे हैं, तब हम इसे क्या कहेंगे, sequence. अब, अ, सब sequence, अब सब sequence कब नहीं होगा, वही अगर हम, अ, इंक्रीजिंग ऑर्डर में नहीं लेंगे, स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग ऑर्डर में नहीं लेंगे, तब हम उसे क्या कहेंगे, सब sequence. देखिए the sequence 7 square 3 square 15 square 11 square 19 square dot dot dash is not a subsequence of the sequence 1 square 2 square 3 square 4 square. तो हमारे पास एक ये, ये sequence दे रखी है और ये कहा हुआ है कि ये वाली, अ, जो sequence है वो इसकी क्या नहीं है, सब sequence नहीं है। क्यों नहीं है, आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हमने पहले यहाँ पर एन वन की जो वैल्यू है वो कितनी ली है, 7, ठीक है, 7 नंबर वाला टर्म उठाया है। फिर हमने एन टू की वैल्यू कितनी ली है, 3, एन थ्री की 15 और एन फोर की 11। मतलब हमने आप पहले 7 नंबर का टर्म उठा लिया, फिर 3 नंबर का, फिर 15 नंबर का, फिर 11 नंबर का। तो ये हमारा क्या नहीं है, ये हमारा स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग नहीं है, क्योंकि हाँ अगर ये ऐसा होता पहले हम 3 नंबर का उठाते, फिर 7 का, फिर 11 का, फिर 15 का, तभी ये क्या होता हमारा सब sequence. बट यहाँ क्या हो रहा है, पहले 7 नंबर का उठा लिया, फिर 3 नंबर का उठा लिया, तो इस तरीके से जब हम उठाएँगे तो ये हमारा, आ, क्या, ये हमारा स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग ऑर्डर नहीं बनेगा एन वन इसका। तो इसीलिए इससे जो ये sequence बनेगी 7 स्क्वायर 3 स्क्वायर 15 स्क्वायर 11 स्क्वायर और 19 स्क्वायर डेट डेट डैश, ये क्या नहीं होगी हमारी सब sequence नहीं होगी इस दिए हुए sequence की। ठीक है, बेसिक सा है ये। अब हम आगे बात करते हैं bounded sequence की। तो bounded sequence क्या होता है, आप रियल नंबर सिस्टम में भी आप पढ़कर आए हैं, bounded set, unbounded set, bounded above, bounded below, same वही प्रोसीजर है, प्रोसीजर है यहाँ पर। वहाँ पर क्या होता था सेट के लिए, और यहाँ पर क्या है हमारा sequence के लिए, कुछ भी अलग नहीं है, सेम वही है। वहाँ पर हम सेट के लिए लेते थे, यहाँ पर sequences के लिए। ठीक है, तो सबसे पहले हम Bounded sequence को पढ़ने से पहले बात करते हैं Bounded एबव और Bounded बिलो को, तब हम बात करेंगे Bounded sequence के बारे में। तो Bounded above, a sequence Sn is said to be bounded above if the range set of Sn is bounded above. यानी कि अभी जो रेंज सेट के बारे में तो अभी मैंने आपको बताया है कि रेंज सेट हमारे क्या होता है, the set of all distinct terms of sequence is called range set. मतलब जो sequence है उसका हमारी, अ, उसके डिस्टिंक्ट टर्म का अगर हम सेट बनाएँ तो उसे क्या कहेंगे, रेंज सेट। तो ये Bounded एबव क्या है, अगर sequence S N Bounded above कब कही जाएगी, अगर range set of S N is Bounded above. अगर जो रेंज सेट है अगर वो Bounded एबव होगा तब हम उस sequence को क्या कहेंगे, Bounded एबव कहेंगे। तो मतलब ये सारी बात हमारी रेंज सेट पे डिपेंड करती है। अगर रेंज सेट हमारा Bounded एबव है तो sequence भी क्या होगा हमारा, Bounded एबव होगा, ठीक है। या फिर हम ऐसे बोल सकते हैं, a sequence S N is said to be Bounded above if there exist a real number K one such that. आ, अगर Bounded एबव कब होगा, जब एक Real Number के वन किस तरीके से एग्जिस्ट करे, S N is less than and equal to K one for all N belongs to natural number. या फिर एक जो Real Number है के वन किस तरीके से एग्जिस्ट करना चाहिए कि एस एन जो sequence में दी हुई वैल्यू है, एस एन है sequence है जो हमारा, उसकी सारी वैल्यू के वन से क्या हो, छोटी हो। यानी कि के वन एक ऐसा एग्जिस्ट करना चाहिए जिससे सारी वैल्यू एस एन की छोटी हो, तभी हम उसको क्या कहेंगे, Bounded एबव। या फिर जो हमारा रेंज सेट है वो क्या होना चाहिए, Bounded एबव, ठीक है। तो the number K one is called an upper bound of the sequence S N. तो हमारा जो ये के वन है इसको हम क्या कहेंगे, अपर बाउंड कहेंगे इस दिए हुए sequence का, क्योंकि, अ, ऐसी कोई भी वैल्यू नहीं है एस एन की जो इससे क्या हो, हमारी बड़ी हो, ठीक है। इसीलिए हम इसे क्या कहेंगे, अपर बाउंड। अब हम बात करते हैं Bounded बिलो की। A sequence S N is said to be bounded below if the range set of S N is bounded below. तो अगर हमारा जो रेंज सेट है, अ, एस एन का वो अगर Bounded बिलो है तो हमारी वो sequence भी क्या होगी, Bounded बिलो होगी, ठीक है। जैसे Bounded एबव है तो वो Bounded एबव होगी, अगर रेंज सेट हमारा Bounded बिलो है तो वो हमारी Bounded बिलो होगी sequence, ठीक है। या फिर हम ऐसे बोल सकते हैं sequence S N is said to be bounded below if there exist a real number K two such that. या फिर हमारा जो के टू है वो इस तरीके से एग्जिस्ट करना चाहिए, के टू, अ, मतलब एक Real Number के टू एग्जिस्ट करना चाहिए वहाँ पर। कैसे करना चाहिए, S N is greater than and equal to k two, यानी कि एक नंबर से एस एन की जितनी भी वैल्यू है वो क्या होनी चाहिए, बड़ी होनी चाहिए, for all n belongs to natural number. ठीक है, आ, जब एस एन की जितनी भी वैल्यू है किसी नंबर से बड़ी होंगी तभी वो हमारा क्या होगा, Bounded बिलो होगा। तो के टू एग्जिस्ट करेगा वहाँ पर, तभी हम क्या कहेंगे उसे, Bounded बिलो। ठीक है, अब यहाँ पर क्या दे रखा है देखिए, the number k two is called the lower bound of the sequence S n. यहाँ पर जो नंबर के टू है जिससे एस एन की सारी वैल्यू बड़ी है तो उस नंबर को हम क्या कहेंगे, लोअर बाउंड कहेंगे sequence एस एन का। ठीक है, अब हम बात करते हैं Bounded, bounded sequence. अभी हमने Bounded बिलो और Bounded एबव पढ़ा है, तो Bounded क्या होता है वो देखिए। A sequence Sn is said to be bounded if the range set of Sn is both bounded above and bounded below. अगर हमारा जो रेंज सेट है वो Bounded एबव और Bounded बिलो दोनों ही है तो उस sequence को हम क्या कहेंगे, आ, Bounded कहेंगे। ठीक है, अगर हमारा जो रेंज सेट है एस एन का वो Bounded एबव और Bounded बिलो है तो उसको हम क्या कहेंगे, Bounded sequence कहेंगे। ठीक है, या फिर ऐसे बोल सकते हैं if there exist two real number k one and k two such that k one और के टू इस तरीके से हो वहाँ पर कि एस एन की जो वैल्यू है वो के टू से तो हमारी क्या हो, बड़ी हो, और के वन से क्या हो, छोटी हो, for all n belongs to natural number. ठीक है, तब हम उसे क्या कहेंगे, Bounded. अभी मैं आपको इन सभी के एग्जाम्पल बताऊंगी तो आपका एकदम क्लियर हो जाएगा कंसेप्ट। अब हमारा अगला पॉइंट है, a sequence S n is bounded if and only if there exists a real number k, uh, which is greater than 0 such that, या फिर हम इस डेफिनेशन को Bounded की को ऐसे बोल सकते हैं कि जो sequence है हमारा Bounded कब होगा, केवल और केवल अगर वहाँ पर एक Real Number के एग्जिस्ट करे जो कि ज़ीरो से बड़ा है, सच that किस तरीके से कि जो एस एन है उसकी, आ, जो वैल्यू है वो या तो ग्रेटर देन, आ, क्या होनी चाहिए, आ, less than and equal to होनी चाहिए कैपिटल के की। तो ठीक है, ये मॉड्यूलस एस एन है for all n belongs to natural number. अब हमने बात की है Bounded sequence की, अब हम बात करते हैं unbounded sequence की। Unbounded sequence क्या होता है, अभी बात की है Bounded sequence की, ये पहले भी हम पढ़ चुके हैं Bounded Unbounded पर हम सेट में पढ़ चुके हैं। ऐसे इस चैप्टर में काफ़ी डेफिनेशंस आएंगी जो हमने सेट में पढ़ी हैं और यहाँ पर आकर भी पढ़ेंगे, ठीक है। तो unbounded sequence क्या होता है हमारा? A sequence S N is said to be unbounded if it is either unbounded below और अनबाउंडेड एबव। जो हमारा sequence है एस एन वो अनबाउंडेड कब कहा जाएगा? या तो वो हमारा अनबाउंडेड बिलो हो या फिर अनबाउंडेड एबव हो, यानी कि या तो वो आप ऐसे भी कह सकते हो, या तो वो बाउंडेड बिलो ना हो या फिर बाउंडेड एबव ना हो, ठीक है, वही मतलब है उसका। एक तरफ से वो क्या नहीं होना चाहिए हमारा, बाउंडेड नहीं होना चाहिए, ठीक है, या फिर दोनों तरफ से भी नहीं होगा तो भी उसे हम अनबाउंडेड कहेंगे। अब हम बात करते हैं supremum and infimum of sequence की, इसके बाद एग्जाम्पल की भी बात करेंगे। तो क्या है हमारा सुप्रीमम और infimum? The least number say m if it exist of the set of upper bounds of Sn is called the least upper bound or the supremum of the sequence Sn. ये क्या कह रहा है, अगर हमारा कोई least number m, capital M हमारा कोई लीस्ट नंबर है, एग्जिस्ट कर रहा है, if it exist of the set of upper bounds of Sn is called the least upper bound, ठीक है। ये बोल रहा है हमारा अगर लिस्ट, अगर हमारा कोई भी जो हमारा sequence है, ठीक है, वो हमारा क्या है, अपर बाउंड है हमारी sequence, तो जिस नंबर पे वो अपर बाउंड है, जैसे यहाँ पर क्या है हमारी वो अपर बाउंड है, तो जो सबसे छोटा, जो सबसे छोटा नंबर होगा अपर बाउंड में, सबसे छोटा नंबर, उसको हम क्या कहेंगे, लीस्ट अपर बाउंड या फिर सुप्रीमम कहेंगे किसका, sequence का, एस एन का। इसको हम कैपिटल एम से डिनोट कर रहे हैं, ठीक है, क्योंकि आ, आ, अगर हमारा कोई आ, जो आ, हमारा sequence है वो हमारा क्या है, sequence दिया हुआ sequence हमारा Bounded एबव है, तो वहाँ पर क्या होगा, एक लीस्ट अपर बाउंड भी होगा, लीस्ट अपर बाउंड भी होगा, क्योंकि जब Bounded एबव है तो अपर बाउंड में जितने भी उसके अपर बाउंड है उनमें जो सबसे छोटा अपर बाउंड होगा उसको हम क्या कहेंगे, सुप्रीमम कहेंगे। सेम ऐसे ही जो हमारा यहाँ पर दे रखा है the greatest number से m if it exist of the set of the lower bound of S N is called greatest lower bound G L B और the infimum of the sequence S N, ठीक है। अगर हमने जैसे रेंज सेट निकाला तो रेंज सेट में अगर रेंज सेट क्या है हमारा, रेंज कोई सेट है दिया हुआ रेंज सेट है, उसमें जो हमारा आ, अगर वो Bounded बिलो है, Bounded बिलो है तो वहाँ पर Bounded बिलो में जो सबसे छोटा नंबर होगा, जो सबसे बड़ा नंबर होगा, Bounded बिलो है तो बहुत सारे एलिमेंट ऐसे होंगे इसके अंदर जो इससे छोटे होंगे। तो जो सबसे छोटा, जो सबसे बड़ा नंबर होगा यहाँ पर वो हमारा क्या होगा, ग्रेटेस्ट मेंबर, उसे हम क्या कहेंगे, एम, उसे हम बोलेंगे lower bound, greatest lower bound या फिर इन्फीमम ऑफ sequence. ठीक है, ये हमने डिटेल में समझा है सेट वाले चैप्टर में, तो आप वहाँ से जाकर भी इसे देख सकते हैं। सिंपल सा है, अगर हमारी रेंज सेट में जो अगर Bounded बिलो है तो जो सबसे बड़ी वैल्यू है Bounded बिलो की, जो सबसे बड़ी वैल्यू है उसको हम क्या बोलेंगे, ग्रेटेस्ट नंबर। ठीक है, यहाँ पर कुछ नोट है, क्या है नोट देखिए, if the range of a sequence is finite set then the sequence is bounded because a finite set is always bounded. अगर हमारी जो sequence दिया हुआ है उसकी रेंज क्या आती है, फाइनाइट आती है, तो वो हमारा दिया हुआ sequence क्या होगा, Bounded होगा, because a finite set is always bounded. क्योंकि जो फाइनाइट सेट होता है वो क्या होता है, ऑलवेज Bounded. हमने Bounded में पढ़ा है कि अगर रेंज सेट क्या होती है हमारी, रेंज सेट फाइनाइट होती है, रेंज सेट Bounded होती है, तभी वो क्या होता है हमारा sequence Bounded होता है। तो सिंपल सी बात है, अगर हमारी sequence की रेंज क्या होगी, फाइनाइट होगी, तो हमारा जो sequence होगा वो Bounded होगा, क्योंकि फाइनाइट सेट क्या होता है, ऑलवेज Bounded होता है। अब अगला है every subsequence of bounded sequence is bounded. तो अगर every subsequence of bounded sequence, यानी कि कोई हमारा Bounded sequence है और अगर हम उसका सबसीक्वेंस निकालें तो वो भी क्या होगी, हमारी Bounded होगी। यानी कि किसी भी Bounded sequence की सभी सबसीक्वेंस क्या होते हैं, Bounded होते हैं। ठीक है, ये दो इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अब हम इनके एग्जाम्पल की बात करते हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारी एक sequence दे रखी है वन बाई एन। ठीक है, यहाँ पर sequence दे रखी है, तो इस sequence को हम इस तरीके से लिख सकते हैं one, one by two, one by three, one by four, dot dot dot. ठीक है, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये जो वैल्यू है ये क्या हो रही है, वन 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 से स्टार्ट हुई है और ये ऐसे आगे चलती जा रही है, one by four, one by five, one by six, one by seven और मतलब वन बाई टू थाउजेंड। एक स्टेज ऐसी आएगी कि ये वन बाई इन्फिनिटी तक पहुंच जाएगी। देखिए आप समझिए, एक स्टेज ऐसी आएगी कि ये वन बाई इन्फिनिटी तक पहुंच जाएगी, यानी कि ये कहाँ तक, इसकी जो लास्ट जा सकती है, कहाँ तक जा सकती है, ज़ीरो तक जा सकती है। ठीक है, तो ये क्या हो गया हमारा Bounded हो गया, क्योंकि आप देख सकते हैं कि इसके अंदर की कोई भी वैल्यू ऐसी नहीं है जो क्या हो, वन से बड़ी होगी, एक भी वैल्यू ऐसी नहीं होगी, क्योंकि देखिए वन बाई टू भी किससे वन से छोटा है, वन बाई थ्री भी वन से छोटा है, और एक भी वैल्यू ऐसी नहीं होगी जो ज़ीरो से बड़ी होगी, क्योंकि आप कुछ भी ले लें वन बाई इन्फिनिटी कुछ भी कितना भी बड़ा लेंगे तो वो क्या हो जाएगा हमारा ज़ीरो ही हो जाएगा। तो इसीलिए ये जो हमारी आ, दिया हुआ ये sequence है ये क्या होगा हमारा बाउंडेड। अब यहाँ बात करते हैं, देखिए जब हम इसको लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे, वन की वन वैल्यू पुट करेंगे तो माइनस वन, ये फिर होगा वन, फिर माइनस वन, फिर वन, डेट डेट डैश। तो इसकी जब हम रेंज निकालेंगे, रेंज कितनी होगी इसकी, रेंज रेंज ऑफ sequence कितना होगा हमारा माइनस वन और वन, क्योंकि डिस्टिंक्ट एलिमेंट लेते हैं हमारे दिए हुए sequence की, तो डिस्टिंक्ट एलिमेंट क्या है हमारा यहाँ पर माइनस वन और वन। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये क्या है हमारा, ये फाइनाइट है माइनस वन और वन। और अभी हमने बात की है if the range of sequence is finite set, अगर किसी sequence की जो रेंज है वो फाइनाइट है तो वो हमारा sequence क्या होगा, बाउंडेड। तो इसीलिए हमारा क्या हो जाएगा, बाउंडेड, ठीक है, क्योंकि इसकी वैल्यू जो है वो माइनस वन रहेगी और वन रहेगी, ठीक है। अब बात करते हैं एन स्क्वायर की, तो एन स्क्वायर का sequence क्या बनेगा हमारा, हमारा बनेगा वन, फिर टू, टू वैल्यू रखेंगे फोर, थ्री रखेंगे नाइन, फिर रखेंगे हमारा सिक्सटीन डॉट डॉट डॉट, और हमारी रेंज भी इसकी सेम यही बनेगी। तो जब आप देख सकते हैं कि पहले लिख लीजिए अगर आपको लिखनी हो तो, रेंज आप देख सकते हैं यही बनेगी हमारी one four nine sixteen dot dot dot. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये वाला जो sequence है ये बाउंडेड बिलो तो है, इसकी कोई भी वैल्यू वन से छोटी तो नहीं जा रही है, बट बाउंडेड एबव नहीं है, हमें पता नहीं है कि ये कहाँ तक जाएगी, बाउंडेड एबव नहीं है, तो इसीलिए हम इस सेट को क्या नहीं, इस sequence को क्या नहीं कहेंगे, बाउंडेड नहीं कहेंगे, क्योंकि बाउंडेड की कंडीशन है कि वो बाउंडेड बिलो भी होनी चाहिए और बाउंडेड एबव भी होनी चाहिए। और यहाँ क्या है हमारी, यहाँ तो है हमारी कि ये हमारा बाउंडेड बिलो तो है बट क्या नहीं है हमारा, बाउंडेड एबव नहीं है, बट not bounded above, ठीक है। तो इसीलिए हम इसे क्या नहीं कहेंगे, बाउंडेड नहीं कहेंगे। अब हम अगले अगले एग्जाम्पल की बात करते हैं। हमारी एक sequence दे रखी है, एस एन की वैल्यू दे रखी है वन प्लस माइनस वन की पावर एन, ऐसा हमारा sequence दे रखा है one plus minus one n. तो देखिए जब आप पुट करेंगे वैल्यू तो वन वन पुट करेंगे तो वन माइनस वन कितना हो जाएगा, ज़ीरो। टू पुट करेंगे यहाँ पर तो वन प्लस वन टू हो जाएगा, फिर हमारा ज़ीरो, फिर टू, ये ऐसे ही चलता जाएगा। और ये क्या हो जाएगा हमारा, ये हो जाएगा हमारा, इसकी जो रेंज होगी डिस्टिंक्ट एलिमेंट क्या होगा हमारा ज़ीरो और टू। तो ये क्या है हमारी, ये फाइनाइट है जो इस रेंज है, तो जब ये फाइनाइट है तो ये हमारी क्या हो जाएगी, बाउंडेड हो जाएगी। तो ये सेट क्या ऐसा हो जाएगा हमारा, बाउंडेड। ठीक है, I hope आप सभी को यहाँ तक अच्छे से समझ में आया होगा। तो अगले लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे कन्वर्जेंट sequence के बारे में, उसकी थ्योरम्स पढ़ेंगे और उसके examples को लेंगे कि कैसे हम प्रूव कर सकते हैं कि एक कन्वर्जेंट थ्योरम है। और अगर आपको मेरी ऐसी ही वीडियो देखनी है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। Thanks for watching.